खबीब 2.0, हमजा चमायव, इसके बारे में आप जानी रहोंगे, दस दिन में दो विक्ट्री और दोनों मैच में सिर्फ दो पंचेज खाया उसने, it was amazing, लेकिन आप ये बास समझीए कि UFC अब फिर उसको फिर से बुक करना चाहती है, क्योंकि उसके पीछे इतना जादा मोमे और उसके बास से, he is a star, क्योंकि मतलब उसको देखा गया कि एक ही रात में उसने तीन ओपोनेंट को हरा दिया, लेकिन हमजा चमायव अभी वो उस तरीके का टूनमेंट होता नहीं है, तो हमजा चमायव सिर्फ दस दिन में, क्योंकि पहले वाले फाइट में सिर्फ उसने दो strike खाये थे, और उसके पास से next fight में जो fight हुई थी, मेगी के साथ, जो UK का बहुत अच्छा upcoming debut था उसका, upcoming, he was a star in UK, और उसको मतलब हमजा चमायव ने मतलब एक भी punches नहीं खाय उससे, एक भी strike मेगी मार नहीं पाया हमजा चमायव को, that was amazing, मतलब हम कभी भी ऐसे एक fighter को नहीं देखे हैं, जो मतलब इतना ज्यादा comfortable हो octagon में, और उसके बास से अभी उसकी पहली और दूसरी fight है, उसको थोड़ा nervous होना चाहिए, थोड़ा मतलब किस तरीके से fight में जाना है, उसको मतलब striker है तो strike करना है, या wrestling है तो wrestling करना है, लेकिन हमजा चमायव की एक बात हमको बहुत अच्छी लगी, दो fight में, कि उसको पता है कि उसका ground game world cup best ground game है, अगर है नहीं तब ही वो मानता है, और उसने पहला match उसका हुआ था middle weight में, और उसका बात दूसरा match हो गया उसका welter weight में, मतलब first match middle weight उसके पासे 15 pound उसने मतलब lose करके फिर winter weight में, क्योंकि middle weight में उसको अगले वाले fight में कोई fight नहीं मिल रही थी, तो winter weight में चला गया, और Dana White उसको पूरा support कर रहा है, और मैं क्या बात कर रहा है, मैं बात कर रहा था कि चमायव की एक ही बात हमको बहुत सारी बात पसंद आई, लेकिन एक बात सबसे जादा पसंद आई, कि उसको पता है कि उसका ground game कैसा है, कितना अच्छा है, वो किस तरीके से fight जीश सकता है, and he will going to do that, मतलब shamelessly, मतलब कि उसको कोई उसका शर्म नहीं है, जैसे कि माजविडा से आपको जीता, उस्मान तो उस्मान को बोला जाल रहा था, he was like a boring wrestling kind of thing, लेकिन आपको पता होना चाहिए, और उसको आपको तारीफ करनी चाहिए, कि उस्मान की wrestling ज्यादा अच्छी है, उसकी striking से, तो उसने अपने जो चीज उसका अच्छा है, अपने props पर उसने काम किया मतलब माजविडाल से मैच जीत गया, मतलब माजविडाल को सिर्फ striking करनी चाहिए, माजविडाल जीत जाता, तो मतलब वो striking से जीता, मतलब उसका जादा striking अच्छा है, ground game से, basically, कोई चीज आपकी एकदम बलाबर हो नहीं सकती है, मतलब चमायव का उसका ground game जादा अच्छा to be champion brother, जो brother brother है, और उसने, जो खबीब भी बोलता है एक तरीके से, I will smash corner face, तो चमायव ने भी उसी बात को फिर से repeat कर दिया, I will smash corner face, हम वो बता है कि corner इस बात पर respond कुछ नहीं करेगा, और उसको करना भी नहीं चाहिए, it's going to be hell for corner, अगर वो इससे fight करने के लिए है, लेकिन एक और बात, जो मैं कहना चाहूँगा, कि अब किससे fight किया जाए, क्योंकि एक ये भी बात आप देखीएगा, कोई, आप star जब build कर रहा है, आप एक organization है, तो मतलब कि एक तरीके से competitive fight दे की नहीं दे, अभी उसकी second ही fight थी दो, और बहुत ज्यादा वो overwhelming एक तरीके से जीत तो अभी top 10 या top 15 ranked welter weight या middle weight, पहला बाग कि कौन से weight में करेगा fight, किसी भी weight में करे, I think UFC can give him like 15, rank 15 kind of thing और उसके बास से उसको build up करे, या अभी एक और fight, कोई ranked opponent नहीं दे, कोई ऐसा fighter दे, जो ranked भी नहीं हो, लेकिन उसका wrestling game, ground game अच्छा है, तो एक तरीके से चमायव को एक competitive fight दे, तब उसके बास से पदा चलेगा कि, चमायव is a real Khabib 2.0 or not.